असलाम अलेकूम विलकम बेक टू मैं चैनल सितारा फेशनिस के आर आल वीवर्स आज हम आपको बैक का गला बनाना सिखाएंगे अगर आप चैनल पर नू है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ओन कर लें तागे इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहें य इस तरह से देखें आपने बराबर रख लेना है कंदी को और फिर आधा इंच आपने बला कर यहां से आधा इंच बला कर निशान लगा लेना है और साइज में जितना आपने गला रखना है उतना ही निशान लगाना है इसके अंदर कुछ बलाना नहीं होता है तो मैं इसका डेला खना भाव रख हरा हूँ , पार सबस्क्त को थाज दिए 4 तो आप ब्सक्त का है और सबस्क्त पर हम कर देंगे अच्छे से इसको कटिंग इसके बाद वीवर्स यह मेंने एक औरेब पटी कटिंग करी है औरेब कपला जिस तरह हम कट करते हैं दो इंच ओड़ी यह पटी है इसकी चुड़ाई मैंने दो इंच ली है आपने इसको इस तरह से रख लेना है और फिर आपने इसको रखना है उल्टा और इसके अंदर आपने लगानी है एक बूट की सिलाई जब आप इसके ओपर सिलाई लगाएं तो ऊपर टीक वाला जो यह हमारा बैक के गले वाला कपड़ा है इसको हलका सा अपनी तरफ खीच के रखिएगा बिल्कुल हलका सा ज्यादा नहीं बिल्कुल हलका सा खीचना है आपको फिर बता रहा हूँ बस यह अच्छे से सीधा हो जाए इस तरह से खीचना है ठीक है इस तरह से आपने इसको शलाई लगा लेनी है इसाफी जो हो इसको कट करना है और यहां से आपने इसको इस तरह से पलट लेना है उसके बाद यह जो शलाई का कपड़ा है अंदर वाला यह आपने उपर की तरफ ही रखना है और इसको इससे पलटा लेना है और यहां पर किनारे की श्लाई लगानी है यह देखें इसको आपने आदे इंच से थोड़ा कम बनाना है पतला जितना आप इसको खुबसूर्ती से पतला बनाएंगे उतना ही आपका बैक का गला अच्छे से बनेगा मैं तक्रीबं तीन सूत जितना चोड़ा यह बैक का गला बना रहा कर देना है इंव इदर भी जग कर देना है और पीछे कपड़ा व भी आप ने करकें तोने जम्हें के बराबर कर देना है यह इस तरह से यह देखें वीवर्स को यह मैंने कट कर लिया है अभी आप आपने इसको ऐसे मशीन में रख लेना है उसके बाद यह जो गला है आपका फ़रंट वाला उसकी कंदी को भी आपने ऐसे रख लेना है यह देखें यह वाला ऐसे आगे रहेगा बेक का गला और यहां पर हम लेंगे आदे इंच की सलाई ठीक है इस तरह से देखें आपने उसको आगे ही रखना है और इस सलाई को यहां पर पका करके निकालना है दूसरे वाला भी आपने ऐसे ही रख के शुरू कर देना है और इसमें भी आपने एक समान आदे इंच की सलाई लेनी है यहां से इजाफी धागों को कट कर देंगे अभी आपने देखें इस तरह से इसको यह गले के उपर चड़ा लेना है और अभी आपने सलाई चलानी है यहां पे यहां वाले गले पे आपने अराम अराम से सलाई चलानी होती है थोड़ी थोड़ी करके इसको आपने सेट करना है गले के उपर यह कमीज के उपर की तरफ फलटना है और इसको दीरे-दीरे सलाई लगानी है क्योंकि गुलाई वालब पटिशन है तो गुलाई के अंदर हम हमेशा सिलो-सिलो थोड़ी-थोड़ी करके सलाई लगाते हैं यह देखें यहां से भी इसको मैंने गले के ओपर पलट लिया और यहां से हम पका करके इसको निकाल देंगे तो वीवर्स यह देखें हमारा बैक का गला कितना अच्छे से बन चुका है अगर आपको हमारी बनाएगे वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नौटिफिकेशन जरूर अन कर लें ताके इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहें और हमारी इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक भी दे दीजिए तो वीवर्स मिलते हैं इंशालला नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक रखिएगा अपना बहुत सारा खयाल और दौाओं में रखिएगा याद अल्लाहाफेश